सीरियल जेदी दिल में आ गया है हिूमन बॉम्म वाला ट्वेस्ट जहां एकेडमी में सीम को मारने के लिए स्टेज पर पहुच गया चारू का भेजा हुआ हिूमन बॉम्म जिसे देखकर सभी की सांसें थम जाती है जी हां इन दिनों सीरियल के कहानी में देखने को मिल रहा है फुल एक्शन जैसा कि आप सभी को पता है कि इस समय एकेडमी में सीम आये हैं वहीं सीम को मारने के लिए चारू और उसके लोग भी एकेडमी में घुसाए हैं चारू अपने प्लान के मुताबिक एकेडमी में हुमन बॉम बना कर लाती है और वो किसी तरह से पहुच जाता है स्टेज पर जहां सीम होते हैं अचानक से यूमन बॉम को स्टेज पर देखकर सब भी पैनिक हो जाते हैं लेकिन वहीं बल्ली होश्यारी से काम लेता है और वो उस आदमी को समझाने की कोशिश करता है ये कहकर कि तुम जो कर रहे हो वो बिल्कुल ही गलत है बल्ली उस आदमी को समझाता है कि तुम जिसके लिए अपनी जान देने जा रहे हो वो चारू तुम्हें यहां से छोड़ कर भाग चुकी है ये सब देखकर वो शक्ष भी बल्ली की बातों में आ जाता है और उसे समझाता है कि वो जो कुछ भी कर रहा है वो गलत है और फिर उसके बाद सीरल की कहारी में दिखा ट्रेस्ट जब बल्ली और सभी मिलकर बॉम को डिफ्यूस करते हैं और सब को बचा लेते हैं कुल्चरल सेंटर पे चारू और तिली और उसके जो बाकी के साथ ही है वो लोग घुज गय थे बेज बदल के और तिली को जो है वो हुमन बॉम बना के बेसिकली चारू पाइदा उठा रही थी तिली का और दिली तो ही बच्चा है यह डाजन नो कि क्या सही है क्या गलॉत उसको बस उसके साथ जो रॉंग हुआ है उसके पीछे जो चारू ने उसके कान भरे हैं जिसकी विज़े से वो यह सब कर रहा है तो बेसिकली वो स्टेज पे आ जाता है एंदेन वी ट्राइन कंविंस हम की जो तू कर रहा है वो ठीक नहीं है और मत कर ऐसा एंद इतने में हम देखते की चारू जो है वो भाग रही है और मुनामी यह चारू को पकड़ के लेकर आती है और शी मेक्स तिली अवेर की तू जिसके लिए कर रहा है वो खुदी भाग रही थी बचके तो बेसिकली चारू को कुछ लेना देना नहीं है तेरे से वो तो तो यह को यूज कर रही थी तो दर शीकिन प्रेट टेररिजम फिलाल तो यहां चारू का प्लान हो जाता है फेल बल्ली और मुनामी की वज़े से वेल आप देखना दिल्चेस्प होगा कि इस नाकामे के बार चारू का क्या होगा अगला रियक्शन अगलाल खो प्रेट बल्ली और शीकिन